अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग ठीक ठाक हो कि मैं भी ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और आज मैं आपके साथ I don't want a guest का फिफ्टीन पार्ट शेयर करने वाली हूँ। और मैं कोशिश करूँगी कि स्टोरी को जल्दी ख़त्म कर दूँ, उसके बाद हम नई स्टोरी शुरू करेंगे। तो अगर आपको स्टोरी पसंद आए तो आप प्लीज़ like और comment कर दीजिएगा और मुझे बता दीजिएगा क्या स्टोरी को जल्दी एंड करना चाहिए या फिर इसको थोड़ा लॉन्ग रखना चाहिए। आप क्या चाहते हो? वैसे ही मैं स्टोरी को लॉन्ग या फिर शॉर्ट कर दूँगी, ठीक हो गया ना? और अगर आपने इसके पहले वाले पार्ट्स नहीं देखे तो वो कौन देखेगा, वो भी आप लोगों ने देखने हैं, देख लीजिएगा। और अगर आप चैनल पे नए हैं और आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो वो भी कर लीजिएगा, क्योंकि वर्ल्ड कप तो ख़त्म हो जाएगा ना, मैंने तो हमेशा आपके साथ ही रहना है इंशाल्लाह। तो चलिए हमारी स्टोरी की तरफ चलते हैं। तो अब लैनसैन ने जब उन दोनों बच्चों को देखा था, जो कि गुलमुल सा लड़का और थोड़ी स्मार्ट सी लड़की थी और जो दोनों ट्विंस थे, तो न जाने क्यों उसका दिल उसे बार बार यही कह रहा था कि ये बच्चे हो ना हो उसी के होंगे, लेकिन ये बच्चे उसके कैसे ही हो सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो अब वो तो खुद अपने दिल और दिमाग के बीच में फंसा हुआ था। और फिर अचानक ही उसके फ़ोन की रिंग बजी थी और उसने जल्दी से फ़ोन उठाया और दूसरी तरफ नहीं हुसैन था, हाँ उसका सेक्रेटरी और उसका कॉलेज का फ्रेंड, जो कि उसके पापा के ऑफिस फ्रेंड का बेटा था और जिसे उसने अपना सेक्रेटरी रख लिया था। और वह उसे पूछ रहा था, सर आप किधर हैं, आपने क्या वापस नहीं आना? और मुझे होटल वालों ने बताया कि आप अपनी वाइफ को लेके चले गए। कौन सी वाइफ आ गई? आपकी तो वाइफ आपको छोड़ के चली गई है ना। लैंडजैन जो कि बहुत ज़्यादा पहले टेंशन में था, उसके सवालों से इरिटेट होना शुरू किया। क्या मतलब, क्या कहना चाहते हो तुम? मैं उसे लेके आया हूँ जिसे तुम मेरे पास छोड़ के चले गए थे, और तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई? मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगा, मेरा पास नहीं चल रहा, मैं तुम्हारा कत्ल कर दूंगा। तुम अगर मेरे फ्रेंड ना होते तो सही बात है, मैं तो अब तक तुम्हें मार ही चुका होता। तुमने कैसे हिम्मत की उसको ट्रक देने की? पता भी है उसका क्या बुरा हाल हो गया हो? अगर मैं उसको हॉस्पिटल नहीं लेके आता तो बेचारे के साथ क्या ही हो जाना था। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? तुम तो ऐसे नहीं थे ना। सर क्या हो गया, आप उसकी इतनी ज़्यादा फिक्र क्यों ही कर रहे हैं? वो तो एक मॉडल है और मॉडल तो ये सब करते ही रहते हैं ना, उनका तो काम होता है बस रातों को लोगों के बिस्तर गर्म करो, दिन को मॉडलिंग करो, और क्या करना होता है उन्होंने, यही तो करते हैं ना। शट अप, अपनी बकवास बंद करो, तुम उसके बारे में ऐसा बोल भी कैसे सकते हो? वो वैसा नहीं है, वो बहुत अच्छा है, वो बहुत ज़्यादा इनोसेंट है और वो कोई भी ऐसा काम नहीं कर सकता, मैं जानता हूँ उसे। आप उसे कैसे जानते हैं और आपको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ क्यों हो रही है सर?
क्या वो आपकी वाइफ है जो आपको इतना ज़्यादा पता है उसके बारे में? हाँ वो मेरी वाइफ ही है, समझ गए तुम? हैं, लेकिन वो तो आपको छोड़ के चली गई थी ना। छोड़ के चली नहीं गई थी, छोड़ के चला गया था। और वही मेरी वाइफ है जिसे तुम रात को मेरे कमरे में फेंक के चले गए थे। और अब तुमने समझ लिया, जान लिया तो उसकी इज्जत करो। और खबरदार जो तुमने दोबारा से उसके साथ ऐसा कुछ करने का सोचा भी, मैं तुम्हारी जान ले लूँगा, मैं कोई भी दोस्ती का लिहाज नहीं रखने वाला। ओह sir, I am sorry, I am sorry. लेकिन वो तो एक मॉडल है, वो आपकी वाइफ कैसे हो सकता है? वो तो कितना ज़्यादा यंग है ना। हाँ तो क्या यंग है तो मैं कौन सा बूढ़ा हूँ, मैं भी तो यंग हूँ ना। पता नहीं क्या बातें किए जा रहे हो, मेरा दिमाग ख़राब मत करो। हाँ सर, मैं दिमाग नहीं ख़राब कर रहा, मैं तो आपको बताना चाह रहा था, हमने तो मिस्टर यांग से मीटिंग करनी थी ना, उसने उसके बिजनेस पार्टनर्स के बारे में बताया जिससे वो मिलने आया था। तो जाओ करो मीटिंग, मैं क्या करूँ? सर उसके साथ आपने भी मिलना है और हाँ हमें वो उसको भी साथ लेके जाना होगा। किसको? किसकी बात कर रहे हो? अरे वही आपकी वाइफ, वो जो मॉडल है, हमें उसको साथ लेके जाना होगा ना, रात को ही तो उसने कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन किया है। क्या बकवास किए जा रहे हो? हाँ तो आपने बोला तो था कि मैं उसे कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करवा लूँ, तो मैंने करवा लिया। वो कोई ऐसा काम नहीं करेगा। वो करेगा सर, क्योंकि उसने दो साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है और पूरे वन मिलियन की अमाउंट भी। क्या तुम मुझे बैंकक्रफ्ट करना चाहते हो? पूरा एक मिलियन ही तुमने लिख दिया। हाँ तो और क्या सर, वो इतना प्यारा था, उसकी ब्यूटी की तो ये कोई कीमत नहीं है। तुम फिर से शुरू हो रहे हो क्या? हाँ हाँ सॉरी, मैं जानता हूँ वो आपकी वाइफ है। चलो मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो भाभी जान, आई मीन मेरी भाभी आपकी वाइफ है, वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है और उसकी ब्यूटी के आगे कुछ भी नहीं है। तो वो कॉन्ट्रैक्ट साइन कर चुका है और अब कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि मैंने वो कॉन्ट्रैक्ट मिस्टर यांग को भी दिखा दिया और उन्हें भी वो मॉडल और उसकी पिक्चर्स काफ़ी ज़्यादा पसंद आई हैं, तो वो उससे मिलना चाहते हैं। तो आप जहाँ कहीं भी हैं अपनी वाइफ को लेके यहाँ आ जाइए मुझसे मिलने के लिए। मैं उसको लेके कैसे आऊँ? वो मेरी शक्ल तक नहीं देखना चाहता। सर ये आपका घर का मामला, मैं इसमें क्या कर सकता हूँ? बहरहाल पाँच मिनट है आपके पास, उसको लेके आ सकते हैं तो आ जाएं। और अब लैंडसैन ने एकदम से फ़ोन ही बंद कर दिया था। ये न्यू सैंग बजाय काम संवारने के हमेशा काम बिगाड़ता ही रहता था और वो उसका कर भी कुछ नहीं सकता था। न्यू सैंग जो कि शैन के जाने के बाद ही कॉलेज में आया था और बाद में उसका फ्रेंड बना था, इसलिए वो शैन के बारे में नहीं जानता था और ना ही उसे पता था कि लैंडजैन की वाइफ कौन है, इसीलिए तो वो शैन को पहचान ही नहीं पाया। और अब लैंडजैन सोच रहा था वो क्या ही करे, और फिर उसकी नज़र पड़ी उन दोनों बच्चों के। शैन के मम्मी पापा तो शायद डॉक्टर से बात करने में बिजी थे और वो दोनों बच्चे जो कि चिप्स खाते खाते बातें कर रहे थे आपस में, और फिर लैंडजैन का ध्यान जैसे उनकी तरफ से हट ही नहीं रहा था, उसे पता ही नहीं चला और उसके कदम बस उसकी जानिब ही उठ रहे थे और वो चलता चलता उन दोनों बच्चों के पास आके बैठ गया। हेलो।
और वो लड़का जो कि गोलू मोलू सा था, उसने उसकी तरफ देख के बोला, हेलो अंकल। उसने पूरा मुंह जो ऐसे चिप से बाहर रखा था और लैन को कितना ज़्यादा वो क्यूट लग रहा था। क्या नाम है बेबी आपका? आप यहाँ किसके साथ आए हो? क्यों आए हो? हाँ मैं मैं हनी हूँ और ये मेरी सिस्टर है कैंडी। हम यहाँ मम्मी पापा के साथ आए हैं। मम्मी पापा? कौन मम्मी पापा? और फिर उसने शैन के मम्मी पापा की तरफ इशारा किया, वो तुम्हारे मम्मी पापा हैं? हाँ वो हमारे मम्मी पापा हैं। आप कौन हैं अंकल? और अब लैन सैन के मुंह से पता नहीं कैसे निकल गया, मैं तुम्हारा पापा हूँ, वो तुम्हारे मम्मी पापा नहीं है। और लड़की ने एकदम से उसे घूर के गुस्से से देखा। एक तो जिसको भी देखो हमारा बाप बनने का शौक चढ़ा हुआ है। अरे हमने बोला ना वो हमारे मम्मी पापा हैं और आप कहाँ से आके हमारे बाप बन बैठे हो? कोई ज़रूरत नहीं है ज़्यादा फ्री होने की। चलो हनी मेरे साथ, तुम्हें पता है ना स्ट्रेंजर से बात नहीं करनी चाहिए। कितनी बार गगा ने हमें मना किया है। गगा? हाँ गगा, हम अपने गगा से मिलने आए हैं। क्या नाम है उनका? वूशी, वूशी नाम है। और वो पता है कितने ज़्यादा फेमस मॉडल हो चुके हैं। अभी आज ही तो उन्होंने पहली रैंप वॉक की है। और वो जो बच्चा फिर से टाटर बोलना शुरू हो गया था। ओह अच्छा, तो तुम उसके छोटे बहन भाई हो? हाँ वो क्यूट है ना, कितने ज़्यादा प्यारे हैं। मैं देखे उनका भाई हूँ, मैं भी उनकी तरह क्यूट हूँ ना, कितना ज़्यादा प्यारा हूँ। हाँ कहाँ तुम उनकी तरह हो, वो तो इतने ज़्यादा प्यारे, इतने ज़्यादा स्मार्ट हो। तुम कैसे मोटे गेंडे से हो? तुम्हें कितनी बार बोला है कम खाया करो, लेकिन तुम तो सुनते ही नहीं हो। कितनी बार पापा ने बोला, कितनी बार मामा ने बोला। और हाँ छोटे पापा, छोटे पापा, हाँ वो आपकी तरह ही हैं हमारे काका ना, उनको पास बार बार पता नहीं क्या ही हो जाता है, जो खुद को हमारा पापा ही कहते रहते हैं। और मैं आपसे क्यों ये सब बातें कर रही हूँ, चलो हनी हमें जाना है। और अभी वो बच्चे बात कर ही रहे थे और लैन सोचे जा रहा था ये बच्चे कहाँ से आ गए। और फिर उसे याद आया क्या बोला था अंकल ने कि शैन के बाद उनकी वाइफ दोबारा से प्रेग्नेंट नहीं हो सकती थी, तो फिर ये दोनों बच्चे ये कौन है, ये कहाँ से आ गए? और शैन, और फिर उसका ध्यान शैन की तरफ गया, अब उसे उसकी तरफ जाना होगा, उसे लेके आना होगा, लेकिन कैसे वो उसके साथ जाएगा? और अब क्या ही हो सकता था, अब तो जाना ही पड़ेगा। और कॉन्ट्रैक्ट जो साइन किया और अपने बिजनेस का इतना बड़ा नुकसान कैसे होने देगा वो, तो अब उसे जाना ही पड़ेगा। और अभी वो रूम के बाहर खड़ा ही था कि शैन के पापा एकदम से उसके सामने आ गए। वो थैंक यू कहना था मुझे तुम्हें। अंकल कोई ज़रूरत नहीं। और जैसे ही उसने मुंह उठा के उनकी तरफ देखा, वो तो जैसे आप इतने प्यार से देखते देखते एकदम गुस्से में ही आ गए थे। तुम तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? अंकल मैं ही उसको यहाँ पे लेके आया हूँ। वो तुम, तुमने फिर से उसके साथ कुछ कर दिया क्या? एक बार से तुम्हारा दिल नहीं भरा क्या? मेरे बेटे को मार के छोड़ोगे? हैं? क्या किया तुमने उसके साथ जो उसे हॉस्पिटल में लाना पड़ा? तुमने उसे ड्रग दिया है? तुम कैसे इतना ज़्यादा गिर सकते हो लैंडसैन? मैंने ये सोचा भी नहीं था कि तुम इतना ज़्यादा गिर जाओगे, इतना ही ज़्यादा। अंकल मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, वो पास जो भी हुआ मिसअंडरस्टैंडिंग थी। हाँ सारी मिसअंडरस्टैंडिंग तुम्हारे साथ ही होनी थी ना, तुम यहाँ पे क्या कर रहे थे? वो तुम्हारे पास कैसे पहुँचा और तुम उसे क्यों लेकर आए, कैसे लेके आ गए, बताओ मुझे। क्या किया तुमने उसके साथ, बोलो। अंकल I swear मैंने कुछ भी नहीं किया। अच्छा कुछ भी नहीं किया? हाँ अंकल मैंने कुछ भी नहीं किया, वो बस गलती से जो भी हुआ वो मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया था, वो किसी और की जूस में कुछ पड़ा था जो उसने पी लिया और उसकी हालत ऐसी हो गई। अंकल मैं बुरा नहीं हूँ, मैं आपसे कितनी बार बोलूँ, मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता था। मैं यहाँ पे अपने बिजनेस के सिलसिले में आया था, मुझे तो पता भी नहीं था मुझे शैन मिल जाएगा। अंकल प्लीज़ मेरी बात पे यकीन करें। हम्म सही हो गया, बहुत शुक्रिया तुमने हमारी मदद की, अब तुम जा सकते हो। अंकल मुझे शैन से मिलना है। क्यों मिलना है? क्या क्या ना तुमने उसे, और वो तुमसे मिलना नहीं चाहता, तुम जानते नहीं हो वो तुमसे कितना ज़्यादा डरता है, कितनी ज़्यादा नफरत करता है तुमसे। अंकल प्लीज़ मुझे उससे मिलना है, मुझे उससे माफ़ी मांगनी है और मुझे उससे ज़रूरी बात करनी है। कौन सी बात करनी है? कोई बात नहीं करनी। अंकल उसने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, उसे मेरे साथ जाना पड़ेगा। कौन सा कॉन्ट्रैक्ट? क्या करना है उसे? मॉडलिंग का कॉन्ट्रैक्ट है अंकल, प्लीज़ मुझे उससे बात करने दें। वो तुम्हारे साथ कोई काम नहीं करेगा और मैं तुम्हारा साया भी उसके ऊपर पड़ने नहीं दूंगा। अंकल प्लीज़ समझने की कोशिश करें ना। और फिर शैन जो कि इतना ज़्यादा शोर सुन के अपने पापा को आवाज़ ही दे रहा था, पापा क्या है, कौन है, आ जाए ना आप। और फिर लैन जो एकदम से अंकल को उठा के आगे चला गया, मैं हूँ शैन। और शैन जो क्या उसे देख कर हक्का बक्का रह गया था। तुम तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? मामा ये फिर से यहाँ पे आ गया। उसने अपने साथ ही खड़ी मामा को एकदम से पकड़ लिया था और जो वो दोनों बच्चे भी उसके पास ही खड़े थे। अरे काका क्या हुआ, आप इनको देख के डर क्यों रहे हो? ये इतने भी बुरे नहीं हैं। हाँ ये बस पापा बनने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ये बुरे नहीं हैं। और शैन का तो जैसे एकदम से रंग ही उड़ गया था। Shane I am sorry, please मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा, प्लीज़। मामा इससे बोले यहाँ से चला जाए, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, प्लीज़ प्लीज़ चले जाओ यहाँ से, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, तुम मुझे मार डालोगे ना, तुम ज़रूर फिर से मुझे टॉर्चर करोगे, है ना, इसीलिए आए हो ना तुम यहाँ पे, इसीलिए आए हो ना। और शैन तो जैसे एकदम से पैनिक कर गया था और वो कितना ज़्यादा डर रहा था। और उसके पापा ने उसका हाथ पकड़ा और बोला, मैं हूँ ना, मेरे होते हुए ये कुछ भी नहीं कर सकता तुम्हारे साथ, तुम टेंशन नहीं डालो। और आप वो छोटी लड़की जो आप गुस्से से लाल आंखें लिए लैन की तरफ देख रही थी, ओए अंकल, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई है? तुमने हमारे काका को हर्ट किया, वो तुमसे कितना ज़्यादा डर है। कौन हो तुम? मैं तुम्हारी जान ले लूँगी जो तुमने मेरे काका की तरफ आंख उठा के देखा। और सिर्फ पापा ही नहीं, हम दोनों भी हैं, है ना साथ? बोलो ना हनी, तुम बोल क्यों नहीं रहे? उसने अपने भाई को हिला के बोला, लेकिन हनी तो बस लैंड की तरफ देखा जा रहा था। बट कैंडी अंकल ने तो कुछ भी नहीं किया, वो तो देखो चुप ही खड़े हैं, वो तो सॉरी बोल रहे हैं। अरे तुम एकदम से अंकल की साइड पे कैसे हो गए? वो हमारे क्या लगते हैं? कुछ भी नहीं लगते। हाँ ये हमारे पापा हैं, ये हमारे काका हैं, ये हमारी फैमिली है और तुम उनको सपोर्ट कर रहे हो। और फिर बेचारा हनी चुप भी हो गया था और पता नहीं क्यों उसे लैंड पे एवं तरस आए जा रहा था। और लैंड सोच रहा था ये क्या ही हो रहा था उसके साथ, वो बच्ची तो ऐसे जैसे उसे भी मार डालेगी। बेबी मैंने कुछ भी नहीं किया है, खबरदार ज़्यादा फ्री होने की कोशिश मत करें आप। एक तो पहले मेरी काका को डरा दिया और अब मेरे साथ फ्री हो रहे हैं। मेरे मम्मी पापा इधर ही हैं, मैं कह रही हूँ, और मैं खुद भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हूँ, मैं तो कराटे भी सीख रही हूँ। और उसने एकदम से जैसे अब अपना पोज ही ले लिया था, जैसे अभी वो टांग पे मार देगी कुछ। अब बेबी I am sorry, देखो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तुम्हारे काका ने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया और उन्हें मेरे साथ जाना पड़ेगा। मैं तो बिजनेस की बात करने आया था ना बेबी, प्लीज़ मेरी बात समझो, अपने काका को समझाओ, नहीं तो बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा हम दोनों का। प्लीज़ इन्हें समझाओ, मैं बैंकरप्ट हो जाऊँगा। बैंकरप्ट कैसे हो जाओगे तुम? अब शैन उसकी तरफ हैरान से देख रहा था, क्योंकि मेरे पागल सेक्रेटरी ने तुम्हारे साथ वन मिलियन डॉलर की कॉन्ट्रैक्ट डील साइन कर लिया ना, इसलिए। क्या वो तुम्हारा सेक्रेटरी था? हाँ तो और मैं कब से क्या ही बोलने की कोशिश कर रहा था। तुम प्लीज़ मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जा रहा, प्लीज़ तुम मेरे साथ चलो ना, हमें मिस्टर यांग से मिलना है, नहीं तो मेरा बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। प्लीज़ मैं तुम्हारे आगे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, चलो मेरे साथ। मैं नहीं जा रहा, मैं इस कॉन्ट्रैक्ट को नहीं मानता और मैं नहीं काम करूँगा तुम्हारे साथ, तुम बस मुझे छोड़ दो। अरे ऐसे कैसे नहीं जाओगे? और तभी नहीं हुसैन जो पता नहीं कहाँ से किसी जिन की तरह ही नाजिल हो गया था और उसके हाथ में कॉन्ट्रैक्ट पेपर भी था। ये ध्यान से पढ़ो मॉडल जी, इस पे क्या लिखा है कि तुम दो साल के लिए हमारे पास बुक हो चुके हो और तुम हमारे अलावा किसी और के साथ काम नहीं कर सकते, तो तुम्हें हमारे साथ जाना ही पड़ेगा। और अगर तुम नहीं गए तो इस पे ये भी लिखा है कि तुम्हें हमें डबल अमाउंट वापस करनी होगी, या तुमने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा या कहीं और के तब भी। तो अगर तुम्हारे पास दो मिलियन डॉलर हैं तो हमें दे दो, वरना चुपचाप हमारे साथ चलो। और शहन तो आप एकदम से घबराए क्या है, लेकिन ये कब हुआ, मैंने क्या किया? हाँ तो इसलिए मैंने तुम्हें बोला तो था सब पढ़ लो, तब तुमने क्या बोला था, सब ठीक है सब सही है, तो अब करो काम करो, चलो हमारे साथ। और अब शहन एकदम से घबरा ही चुका था, वो क्या ही करता, अब उसे जाना पड़ना था, लेकिन वो लैंडजैन पे भरोसा ही कैसे करे। मैं मैं क्या करूँ, मेरे पास इतने ज़्यादा पैसे कहाँ से आएंगे, मैं क्या ही करूँगा। और फिर उस लड़की जो कि कैंडी थी उसने एकदम से शैन को पकड़ा। गगा आप क्यों रो रहे हो, आप इतने बड़े बिग बॉय हो, आप कैसे रो सकते हो, और आपको इन अंकल से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं हूँ ना, मैंने बोला मैं कराटे चैंपियन हूँ, मैं आपके साथ रहूँगी। और ये देखें ये मोटा गेंडा हनी भी तो है ना, हम दोनों आपको प्रोटेक्ट करेंगे। ओए अंकल, हम भी गगा के साथ चलेंगे और हम सब आपके साथ जाएंगे। ठीक है, मंजूर है आप लोगों को, अगर हमें साथ लेके जाओगे तो ही हम गगा को लेके जाने देंगे, वरना नहीं। और वो लड़की तो एकदम से जैसे बहुत बड़ी बान के सारे फैसले कर ली थी। और शैन ने उसे चुप कराना चाहा कैंडी तुम्हें नहीं पता, छुपा जाए गगा, क्या आप बच्चों की तरह डरे जा रहे हो, हम दोनों हैं ना आपके बॉडीगार्ड, हम आपका ख्याल रखेंगे। हाँ तो अंकल, क्या आप रेडी हो हमें लेके जाने के लिए साथ में? हाँ हाँ श्योर, why not, चलो अगर तुम लोगों को मेरे ऊपर यकीन नहीं है तो तुम भी चलो साथ में। और अब शैन रेडी हो ही चुका था मिस्टर यैंग से मिलने के लिए, और अब वो कर ही क्या सकता था। और इस तरह फिर वो अब जा ही चुका था मीटिंग के लिए, और उसके साथ उसके दो छोटे मोटे से बॉडीगार्ड यानी कि कैंडी और हनी भी थे। और लैंजैन को तो हनी कितना ही ज़्यादा क्यूट लग रहा था, कितना ज़्यादा इनोसेंट था, और वो छोटी बच्ची उतनी बड़ी चुड़ैल थी। खैर अब क्या ही हो सकता था, अब फूल के साथ कांटे भी तो लाने ही पड़ेंगे ना। और फिर शैन जब घर आया तो वो कितना ज़्यादा उदास था और कितना ज़्यादा सैड। और उसने अपने पापा को कहा, पापा मुझे नहीं पता, मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे इस आदमी से डिवोर्स चाहिए। ये एकदम से तुम्हें डिवोर्स का ख्याल कहाँ से आ गया? बस मुझे नहीं पता, मुझे इससे डिवोर्स चाहिए, मैं इसके साथ नहीं रह सकता, ये यहाँ पे आ गया है, ये ज़रूर मुझे वापस ले जाएगा या मेरे साथ कुछ बुरा ही कर देगा, मैं इसके साथ नहीं रहना चाहिए, नहीं चाहता, मुझे प्लीज़ प्लीज़ इससे बचा लो, सेव कर लो। और फिर अचानक से कैंडी और हनी भी अंदर आ गए थे, तो वो एकदम चुप ही हो गया। और उन्होंने कहा, गागा कितना मज़ा आया था ना मीटिंग में? हाँ बहुत ज़्यादा मज़ा आया था, जाओ अब तुम जाके अपनी फेवरेट नूडल्स खाओ और प्लीज़ मुझे डिस्टर्ब नहीं करो, मैं पहले बहुत ज़्यादा सैड हूँ। ओके तो आपकी हेल्प के ऊपर से आप हमें इग्नोर किए जा रहे हो, चलो हनी यहाँ से चलते हैं। कैंडी तो एकदम से हवाई हो गई थी और वो हनी का हाथ पकड़ के उसे अंदर ले गई। और फिर पापा ने उसे बोला, देखो ये तुम सही नहीं कर रहे, वो तुम्हें सॉरी बोलने आया था, तुम्हें एक चांस उसको देना चाहिए। पापा प्लीज़, क्या आप नहीं जानते उसने मेरे साथ क्या किया? और अगर वो वाकई मुझसे सॉरी बोलना चाहता था तो वो दोबारा क्यों नहीं आया? उसने क्यों मुझसे सॉरी नहीं बोला? उसने क्यों मुझसे कभी बात नहीं की? वो नहीं बदला, वो वैसे का वैसे ही है। और आपने देखा आज भी उसे मेरी परवाह नहीं थी, उसने कुछ भी नहीं सोचा मेरे बारे में, उसे बस अपने बिजनेस की फ़िक्र थी और अपनी डील की और अपने कॉन्ट्रैक्ट की।
पापा, मैं उसके साथ नहीं रहना चाहता, मैं फ्रीडम चाहता हूँ, मैं नहीं रहना चाहता। आप प्लीज़ डिवोर्स के केस को फाइल कर दें। मैं जितनी जल्दी हो उससे अलग हो जाना चाहता हूँ, मुझे उससे बहुत ज़्यादा डर लगता है। और ये हनी और कैंडी क्या उससे मुझे प्रोटेक्ट कर सकती हैं? प्लीज़ प्लीज़ कुछ करें। मैं चाहता हूँ कि मैं उससे डिवोर्स ले लूँ और फिर मैं कहीं भाग जाऊँगा, कुछ कर लूँगा, लेकिन मैं उसके साथ काम नहीं करूँगा और मैं उसके साथ रहना भी नहीं चाहता। और उसके पापा एकदम से परेशान ही हो गए थे, यार क्या ही हो गया था उसको। पाँच साल में कभी उसने एक बार भी डिवोर्स की बात नहीं की थी और ना ही कभी लैंसैन ने बोला था कि वो उसको छोड़ना चाहता है। लेकिन आज दोबारा से उसको अपने सामने देख के वो क्यों इतना ज़्यादा पैनिक आ गया था कि डिवोर्स की बात कर रहा था। खैर अब क्या ही कर सकते थे, वो उसके खिलाफ तो नहीं जा सकते थे। और फिर लैंसैन जो कि अपना वीज़ा मज़ीद एक्सटेंड करवा चुका था, उसे अगले दिन ही नोटिस मिल चुका था। डिवोर्स? नो, मैं शैन को डिवोर्स नहीं दे सकता। और अगर कहीं वो बच्चे मेरे हुए तो नहीं, मैं ऐसे नहीं कर सकता। वो ऐसे कैसे कर सकता है? मैं उसे बिल्कुल डिवोर्स नहीं दूंगा। वो मेरा है, मैं उसके साथ रहूँगा। मैं क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा। और फिर न्यू सैंग उसके पास आया। क्या हुआ सर, क्यों घबरा रहे हैं आप? और फिर उसने उससे डिवोर्स का नोटिस दिखाया, ये देखो उसने मुझे नोटिस भिजवाया है कि मैं उसे डिवोर्स दे दूँ। और फिर न्यू सैंग ने कहा, सर ये तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। क्या मतलब है, मेरा घर उजड़ रहा है, तुम्हें अच्छी बात लग रही है? हाँ सर, क्यों नहीं लगेगी, और ये तो आपके पास चांस है उसको वापस लाने का। वो कैसे? और फिर न्यू सैंग उसे समझाने लगा था और जैसे जैसे समझ में बात आई लैन सैन की तो सारी परेशानी जैसे ख़त्म ही हो गई थी। उसका पास नहीं जा रहा था वो तो न्यू सैंग का मुंह ही चूम के उसने कितना ही अच्छा मशवरा दे दिया था उसे। और दो दिन बाद ही लैन जैन और शैन दोनों जैसे कोर्ट में ही थे। और फिर लैन जैन ने बोला, जज साहब मैं इसको डिवोर्स नहीं देना चाहता, मैं इसको बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, प्लीज़ मुझे एक चांस दे दें। लेकिन शैन ने कहा, नहीं मैं इसके साथ नहीं रहना चाहता, प्लीज़ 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 मुझे इससे डिवोर्स दिलवा दें, मुझे इसके साथ नहीं रहना। सर प्लीज़ मुझे एक चांस दे देना, वैसे भी हर इंसान को दूसरा चांस तो मिलना चाहिए ना। मैं वादा करता हूँ, मैं प्रॉमिस करता हूँ, मैं इसका बहुत अच्छे से ख्याल रखूँगा और अगर मैंने एक भी गलती की या इसे कोई भी हर्ट किया तो मैं उसे खुद ही डिवोर्स दे दूँगा। सर प्लीज़ मुझे एक चांस दे दें, मैं इसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, मैं तो इसकी खातिर अपनी कंट्री भी छोड़ के आ गया हूँ। सर प्लीज़ मैं इसे छोड़ना नहीं चाहता, मैं इसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ।
और जज साहब अब हैरान हो रहे थे, क्या तुम इसकी खातिर कंट्री छोड़ के आए हो? हाँ तो और क्या, मैं यहाँ पे बिजनेस के लिए आया था, लेकिन ये मुझे मिल गया तो देखे मैंने तो सोचा मैं यहीं पे रह जाऊँगा, मैं तो कुछ भी कर लूँगा, मैं तो इसका नौकर भी बन जाऊँगा, बस मुझे इसके साथ रहना है, मैं इसको छोड़ना नहीं चाहता। सर प्लीज़ मुझे टाइम दें, प्लीज़ इसको समझाएं ना, प्लीज़ कुछ करें। और लैंडजैन तो कितनी ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहा था और शैन जो कि अब बुरे बुरे मुंह बना के उसकी तरफ देख रहा था, मुझे इसके साथ नहीं रहना। जज साहब आप सुन रहे हो ना, मुझे नहीं रहना इसके साथ। सर मुझे इसके साथ रहना है क्योंकि मुझे शक है कि इसके पास अब मेरे बच्चे हैं, मैं इसको छोड़ना नहीं चाहता। बच्चे? कौन से बच्चे? कहाँ से आए बच्चे? हाँ वहाँ से ही आएंगे ना बच्चे जहाँ से सब के आते हैं। मुझे पता है वो दोनों बच्चे मेरे हैं। कौन से बच्चे? वो दोनों मेरे छोटे बहन भाई हैं। जज साहब देखा आपने ये कैसे मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहा है? वो बच्चे मेरे हैं, मुझे पूरा यकीन है। और जज साहब मैं चाहता हूँ कि आप उन बच्चों की कस्टडी मुझे दे दें, और अगर ये सच में उन बच्चों की माँ हुआ तो मैं क्या करूँगा बताएं मुझे। मैं तो आगे मज़ीद बाप ही नहीं बन सकता, मेरे साथ तो बहुत बड़ा हादसा हो गया है, मैं अपने वारिस इसके पास नहीं छोड़ सकता, मुझे मेरे बच्चे चाहिए। अरे कौन से बच्चे, कैसे बच्चे? वो दोनों मेरे छोटे बहन भाई हैं। सर प्लीज़, जज साहब प्लीज़ मुझे मेरे बच्चे दिलवा दें, वो बच्चे मेरे हैं। अरे कहाँ से आ गए बच्चे? मैंने बोला ना वहाँ से ही आएंगे। और क्या तुमने मेरे साथ डिंग डोंग नहीं किया था? क्या मैंने तुम्हें इतनी बार इतनी बार तुम्हारे साथ सब कुछ नहीं किया था तो क्या तुम प्रेग्नेंट नहीं हो सकते? ज़रूर तुम प्रेग्नेंट हो गए होगे, ज़रूर वो मेरे बच्चे होंगे। और वो कैसे साहब के बीच में इतराफ़ कर रहा था और शैन ने तो एकदम से सारे झुका लिया। ओके मैं तुम दोनों की ये लड़ाई नहीं देख सकता, प्लीज़ तुम ये कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ना बंद करो। और हाँ डिवोर्स का एक ख़ास प्रोसीजर होता है, एकदम से कोई डिवोर्स नहीं हो जाती। तो मैं तुम दोनों को टाइम देता हूँ पूरे छः महीने का, तुम एक साथ रहोगे एक घर में, और अगर इस बीच में तुम दोनों के बीच सुलह हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, वरना फिर छः महीने के बाद तुम्हारा डिवोर्स हो जाएगा, समझे तुम? अब जाओ मेरा दिमाग नहीं खाओ और जाके अपने बच्चों का मामला सुलझा लो। जा चूँकि उन दोनों की लड़ाई से बहुत ज़्यादा तंग आ चुका था, उसने फैसला दे दिया। और लैंडजैन का तो दिल जैसे एकदम से खुशी से भर गया, और वो तो अपने बैग साथ में ही लेके आया था। और शैन जो कि उदास ही हो गया था, अब क्या ही करे वो, अब कैसे वो उसके साथ छः महीने रहेगा? बिल्कुल नहीं रह सकता वो, वो तो उसे जान छुड़ाना चाहता था और कहाँ या पूरे छः महीने के लिए उसके साथ में मुसल्लत होने जा रहा था। वो कहाँ रहेगा, कि कैसे उसके साथ रहेगा? वो उसके साथ जाके कहीं भी नहीं रहने वाला। और जैसे ही वो गाड़ी में जाके बैठने लगा, लैंडजैन एकदम से आके उसके साथ गाड़ी में बैठ गया। तुम तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, कहाँ जाना चाहते हो?
अरे मैं जा रहा हूँ ना तुम्हारे साथ अपनी ससुराल में। क्या मतलब? अरे तुमने देखा ना जज साहब ने क्या बोला, हमें छः महीने इकट्ठे रहना है, तो मैं फिर तुम्हारे साथ ही रहूँगा ना तुम्हारे घर में, और मैं कहाँ रहूँगा? क्या? हाँ तो और क्या, तो क्या तुम मेरे साथ रहना चाहते हो? चलो ये भी बहुत अच्छी बात है, मैं होटल में एक रूम ले लेता हूँ सिर्फ तुम्हारे और मेरे लिए, कितना मज़ा आएगा ना, हम दोनों इकट्ठे रहेंगे। तो कहाँ रहना चाहते हो बताओ? रूम में रहोगे मेरे साथ या फिर अपने घर में? और वहाँ पे तुम्हारे वो क्या हनी बनी आई मीन हनी कैंडी वो भी तो नहीं होंगे? तो ये तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है चलो आप मेरे साथ, हम अभी होटल में चलते हैं, वहाँ पे रूम लेते हैं। हे तुम क्या ही कर रहे हो? लैनजैन के ससुर जी को एकदम से गुस्सा आ गया जो कि गाड़ी की अगली साइड पे बैठे हुए थे। अंकल मैं क्या कर रहा हूँ, मैं तो जो कोर्ट ने बोला मैं तो उसी के ऊपर एक्ट कर रहा हूँ ना, तो आप मुझे अपने घर लेके जा रहे हैं या फिर मैं इसको अपने साथ लेके चला जाऊँ? वैसे भी ये तो मेरी वाइफ है, कौन रोक सकता है मुझे। और अब शैन बेबासा होकर अपने पापा की तरफ देख रहा था और उसके पापा चुप हो गए। और कहीं ना कहीं वो भी तो चाहते थे कि ये दोनों साथ में रहें ताकि जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो क्लियर हो सके और ये दोबारा से एक साथ हो जाए, इसलिए वो चुप ही हो गए। और शैन हैरानी से अपने पापा की तरफ देख रहा था। पापा आप बोल क्यों नहीं रहे? मैं क्या बोलूं बेटा, आप जो कोर्ट ने बोला है वही मानना पड़ेगा। चलो आप ले ही चलते हैं इसको, ये आप छः महीने हमारे साथ ही रहेगा। और लैन जैन अब खुशी खुशी उसके साथ बैठ के जा रहा था और शैन ने बीच में उसका बैग ही रख दिया था क्योंकि वो तो इस बंदे के साथ एकदम से टच होके बिल्कुल नहीं बैठना चाहता था। और फिर घर में हनी और कैंडी जो कि स्कूल से वापस आ गए थे, उन्होंने क्या ही देखा था कि शैन के साथ वो खड़ूस अंकल भी आ रहा था जो कि बहुत ज़्यादा चिपकू था, जो कि ज़बरदस्ती पापा बनने की कोशिश कर रहा था। हे अंकल आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, क्यों आए हो हमारे घर में? शैन तो एकदम से अपना बैग फेंक के अंदर ही चला गया था और लैन आगे बढ़ गया। मैं यहाँ पे रहने वाला हूँ, मैं आप कहीं नहीं जा रहा, मैं तुम्हारे साथ रहने वाला हूँ पूरे छः महीने के लिए। ओ नो, लेकिन क्यों क्यों रहना आ रहे हैं? आपके पास अपना घर नहीं है क्या? नहीं है घर, मैं तो यहाँ पे एक गेस्ट हूँ ना। तो तुम लोग क्या अपने गेस्ट को वेलकम नहीं करोगे? क्या तुम्हें गेस्ट नहीं चाहिए? और फिर दोनों बच्चे तो उसको देख के जैसे अपने कानों पे हाथ रख के बोले, We don't want a guest, please go back, please go back.